कपास किसानों को इस बार अच्छी फसल की उम्मीद और अब तक पिंक बॉल वर्म का भी कोई महत्वपूर्ण संक्रमण नहीं बताया गया है। वहीं सीजन 2022 के लिए कपास की नई फसल ने बाजारों में दस्तक देना शुरू कर दिया है। हालाँकि कम मात्रा में, लेकिन किसानों को गुजरात में लगभग 11,000 से लेकर 12,600 रुपये प्रति क्विंटल पर आज कपास की नई फसल का रेट देखने को मिला है। मिली जानकारी के मुताबिक कपास की पुरानी फसल लगभग बारह हजार रुपये प्रति क्विंटल बोली गई, जबकि नई कपास की फसल इससे कुछ ही कम है। वहीं अमरेली एपीएमसी के कारोबारियों का कहना है कि फसल की स्थिति को देखते हुए हमें इस साल अच्छी फसल की उम्मीद है। कपास के नए सीजन की शुरुआत किसानों के लिए फिलहाल के लिए उत्साहजनक दरों के साथ हुई है। उधर कीमत में तेजी की वजह से तमिलनाडु स्पिनिंग मिल्स एसोसिएशन ने अपने सदस्यों को कपास खरीदने से रोकने की सलाह दे डाली, जब तक कि इसकी कीमतें मूल स्तर पर ना आ जाएं। इसने मिलों से पूरे उत्पादन को रोकने और उपलब्ध स्टॉक के साथ ही यार्न के मौजूदा ऑर्डर को पूरा करने की भी अपील की है। ऐसे में माना जा रहा है कि अगला सीजन कपास के लिए अच्छा रह सकता है। Bureau report, market times TV.